हेलो स्टूडेंट्स, मैं आशुतोष शर्मा आपके बीच हाजिर हूँ फ्रिक्शन अर्थात घर्षण का तीसरा लेक्चर लेकर के, ठीक है ना। कल के वीडियो के बाद कुछ विद्यार्थियों स्टूडेंट्स के द्वारा ये मुझे बताया गया कि सर आपके नोट्स जो हैं पूरे इंग्लिश में हैं, तो कृपया कर उनको हिंदी में भी कन्वर्ट करने का प्रयास करें। देखिए बेटा, हम पूरा प्रयास कर रहे हैं, हिंदी में भी आपको आ, मैं लेक्चर्स प्रोवाइड कराऊंगा। देखिए हम क्या कर रहे हैं कि इंग्लिश में नोट बना ज़रूर रहे हैं, लेकिन हिंदी में पूरा एक्सप्लेन करते हैं साथ में। तो आप अगर चाहें तो बुक रख करके और उससे प्रॉपर डेफिनेशंस को नोट भी कर सकते हैं, और जो मैं बोल रहा हूँ उससे समझ भी सकते हैं, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आज मैंने क्या किया, आगे कुछ प्रूविंग्स मैं लेके आया हूँ जो कि आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आने वाले न्यूमेरिकल्स में। और कल हमने साम्यावस्था की कंडीशंस पढ़ी थी, अर्थात अगर इसको देखा जाए तो हमने बैलेंस या इक्विलिब्रियम की कंडीशन पढ़ी थी दोनों पर, एक क्षैतिज तल पर यानी कि हॉरिजॉन्टल प्लेन, और दूसरा था बेटा इंक्लाइंड प्लेन प्लेन पर, या इंक्लाइंड प्लेन को हिंदी में हम ये कह दें कि नत समतल, जो कि झुका हुआ समतल होता है। तो दोनों पे हमने हमने इक्विलिब्रियम की कंडीशन यानी कि साम्यावस्था की कंडीशन को पढ़ा था, ठीक है ना। आज हम उसके आगे चलेंगे, आगे के कुछ प्रूविंग्स करेंगे। आज देखते हैं कि हम इंक्लाइंड प्लेन पर ब्लॉक को ऊपर ले जाने के लिए कितना बल लगाना पड़ता है, और ब्लॉक को उसी इंक्लाइंड प्लेन पर, या हिंदी में बोलूँ तो नत समतल पर नीचे ले जाने के लिए कितना बल लगाना पड़ता है। तो चलिए आज कुछ कंडीशंस हैं, स्टार्ट करते हैं, आप समझने का प्रयास कीजिएगा बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए तो देखिए, पहला बेटा ये है force acting along the inclined plane, अर्थात कि नत समतल के सापेक्ष बल लगाने पर। नत समतल के सापेक्ष का मतलब समझिए, कल देखिए जो हम लोग ने इंक्लाइंड प्लेन पर साम्यावस्था यानी इक्विलिब्रियम की जो कंडीशन पढ़ी थी, उसमें जो बल लगाया गया था पिंड पर, आप लोग पीछे के लेक्चर्स देख सकते हैं, उनमें देखिएगा बिल्कुल हॉरिजेंटल लगाया गया था, यानी कि ये तल अगर ऐसा है तो इस पर यूं लगाया गया था फोर्स, आप लोग देख सकते हैं कल वाले लेक्चर में आप लोग देख सकते हैं। लेकिन आज हमने क्या कंडीशन पढ़नी है कि नत समतल के सापेक्ष, अर्थात कि जो फोर्स लगाएंगे हम पिंड पर, बॉडी पर, वो इंक्लाइंड प्लेन के सापेक्ष लगाएंगे। कैसे सापेक्ष? अर्थात बिल्कुल इस तरीके से, जैसा इंक्लाइंड प्लेन है उसी के पैरेलल ऐसे फोर्स लगेगा, ठीक है, कोई डाउट? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फिगर कुछ इस तरीके से बना हुआ है।
ठीक है, तो इस पे देखिए एक, यहाँ पर शायद फिगर आपको क्लियर स्पष्ट नहीं है तो मैं बना दे रहा हूँ। इस तरीके से एक इंक्लाइंड प्लेन है, यहाँ पर एक ब्लॉक यूँ रखा हुआ है, उस पर देखिए उसका जो वेट है वो W इस तरीके से वर्क कर रहा है नीचे की तरफ, ये देखिए ये W है, ठीक है। और वह W और उसके देखिए उस जो ब्लॉक रखा है ना उस पर एक रिएक्शन फोर्स इस तरीके से काम कर रही है ऊपर की तरफ R। मैंने बताया था ना जिस तल पर रखा होता है उसके परपेंडिकुलर ही रिएक्शन फोर्स काम करती है, पीछे भी बता चुके हैं अभी भी बता रहे हैं, ठीक है। और ये जो एंगल बेटा है, ये एंगल, इस एंगल को मैंने बताया था आपको एंगल ऑफ रिपोज या विश्रांति कोण कहते हैं, इसको हम डिनोट करते हैं अल्फा से, अर्थात कि जो आपका इंक्लिनेशन एंगल होता है। तो बेटा अगर ये अल्फा तो ये भी अल्फा हो जाएगा, आपको हम पिछले में भी बता चुके हैं और आज भी बता दे रहे हैं, ठीक है ना। इस पर क्या हो रहा है, मैं देखिए हेडिंग क्या लिखी है, नत समतल के सापेक्ष बल लगाने पे, मीन्स की force acting along the inclined plane. तो हम क्या करेंगे, जो बल P लगा रहे हैं बिल्कुल इस डायरेक्शन में देखिए ये P बल लग रहा है, इतनी बात आप समझ गए होंगे, ठीक है ना। तो देखिए W जो है बेटा ये वाला, इसके सापेक्ष यानी ये वाले के सापेक्ष अगर एंगल बना रहा है तो उसके लिए हॉरिजेंटल सरफेस तो यही हो गई ना। तो हमने बताया था कि जिस तल से एंगल यानी कोण बनाता है उस पर उस बल का घटक कैसा आता है, कॉस के फॉर्म में, तो ये हो जाएगा W cos alpha, इतनी बात समझ गए होंगे। और उस तल के बिल्कुल परपेंडिकुलर यानी इस दिशा में बनाएगा W sine alpha, इतनी बात समझ गए होंगे। और देखिए चूंकि इस पिंड को, ये जो बॉडी है ना, इसमें भी दो कंडीशंस होती हैं। तो हम जो पहली कंडीशन पढ़ रहे हैं यानी जिसका ये फिगर है अभी आपके सामने आएगा, उसमें पहली कंडीशन में पिंड को हम ऊपर की तरफ ले जाने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए ठीक है, तो इसमें देखिए क्या है, पिंड को हम ऊपर की तरफ ले जाने का प्रयास कर रहे हैं। केस वन क्या कह रहा है कि when the body is just on the point motion of up the plane, यानी कि ये पिंड है वो किधर खींचने का प्रयास किया जा रहा है, ऊपर की तरफ। तो देखिए लिखा भी है हिंदी में भी आज मैंने लिख दिया है कि जब भार नत समतल पर बिल्कुल ऊपर जाने की अवस्था में हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए ये जो पी हमने लगाया है इसको ऊपर खींचने के लिए लगाया है। तो आप खुद सोचिए कि जब पिंड को ऊपर की तरफ खींचा जाएगा बेटा, तो जो आपका फ्रिक्शनल फोर्स यानी कि घर्षण बल होता है जिसको हम F से डिनोट करते हैं, वो जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में होता है ना। मैंने पहले ही दिन बताया था कि घर्षण का मतलब ही होता है कि रोक लगाना या उस पर जो बल लगा है उसका अपोज करना। तो देखिए ये किधर काम करेगा, F is equal to mu R. बेटा ये देखिए लिखा है, थोड़ा सा फिगर आज क्लियर नहीं हो पाया है, लेकिन अगले आगे से प्रयास करेंगे, फिगर भी अच्छा है, ठीक है ना। तो F is equal to mu R. और अभी मैंने आपको घटक करके बता दिए हैं, पीछे जो डब्लू था, जो अल्फा कोण बना रहा था, उसका मैंने घटक भी बता दिया था, कैसे डब्लू कॉस अल्फा होता है और कैसे डब्लू साइन अल्फा होता है। इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है ना। तो देखिए ये डब्लू कॉस अल्फा लग रहा है, डब्लू साइन अल्फा बेटा इस डायरेक्शन में लग रहा है। अब हम अगर इनको रिजॉल्व करें, यानी घट, रिजॉल्व मतलब घटक, ठीक है ना। तो लिखा है कि ऊपर पढ़िए, in this case the block is moving up the plane and the frictional force will act down the plane. अर्थात हिंदी में भी समझा दे रहा हूँ जिसको दिक्कत होती है कि इस अवस्था में जो पिंड है वह ऊपर की तरफ जाने का या गतिमान होने का प्रयास कर रहा है, तो फिर जो घर्षण बल होगा जस्ट उसके अपोजिट यानी नीचे की तरफ लगेगा, ठीक है ना। उसके बाद देखिए क्या लिखा है, resolving the force perpendicular to the plane. Perpendicular plane, भाई प्लेन अगर ये है तो परपेंडिकुलर प्लेन मतलब इस तरीके से, यही तो रिजॉल्विंग होगा ना प्लेन परपेंडिकुलर। तो देखिए परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हमने रिजॉल्व करने का प्रयास किया, तो जब इस डब्लू को आप रिजॉल्व करोगे तो यहाँ पर डब्लू कॉस अल्फा आएगा, मैं पीछे बता चुका हूँ, और इस दिशा में डब्लू साइन अल्फा आएगा, अभी अभी हम पीछे बता चुके हैं फिगर बना के, ठीक है। तो देखिए आर अगर ऊपर की तरफ बेटा लग रहा है तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में कौन सा फोर्स लग रहा है, डब्लू कॉस अल्फा। तो पहली इक्वेशन ये देखिए आ गई, ठीक है ना। परपेंडिकुलर रिजॉल्व किया हमने, यानी वो बिल्कुल जस्ट ऊपर नीचे, तो R equal to W cos alpha. इतनी बात समझ में आई, बिल्कुल पीछे की तरह चल रहा, कोई एक्स्ट्रा, कोई एक्स्ट्रा नॉलेज या एक्स्ट्रा ज्ञान नहीं है इसमें। जहां आएगा वो मैं आपको बताता चलूंगा क्या एक्स्ट्रा है। उसके बाद कह रहा है resolving the forces parallel to the plane, यानी कि बल को पैरेलल, पैरेलल का मतलब ही होता है कि समतल के सापेक्ष, ठीक है ना। तो यानी अगर तल ये है तो इसके जस्ट इस दिशा में जो भी बल लगेंगे उनको हमें बैलेंस करना है। तो क्या होगा, देखिए इस दिशा में बेटा P लग रहा है, यहाँ फिगर में आप देख सकते हैं, तो इसके जस्ट अपोजिट नीचे की तरफ देखिए W sine alpha भी लग रहा है, और चूंकि पिंड को ये P ऊपर ले जाने का प्रयास कर रहा है तो नीचे इसी दिशा में म्यू आर भी काम करेगा। इतनी बात आप सब समझ गए होंगे, ठीक है ना। तो जब म्यू आर इसी दिशा में काम करेगा तो इक्वेशन क्या बन जाएगी बेटा, देखिए P तो ये है ही है और साथ में नीचे दो बल काम कर रहे हैं, एक म्यू आर यानी फ्रिक्शनल यानी घर्षण बल, और दूसरा काम कर रहा है डब्लू साइन अल्फा, ये देखिए लिखा हुआ है। तो ये देखिए म्यू आर और डब्लू साइन अल्फा तो जुड़ जाएंगे आपस में, देखिए जुड़ गए, W sine alpha plus F, F क्या है वही म्यू आर फ्रिक्शनल फोर्स या घर्षण बल, और इसके अपोजिट कौन सा लग रहा है पी, तो पी को हमने इधर लिख दिया। देखिए दोनों इक्वेशन बन गई। अब नीचे लिखा है कि देखिए हमारा पूरा प्रयास क्या है, P की वैल्यू ज्ञात करना, P का मान ज्ञात करना, P का कम से कम वह मान ज्ञात करना कि पिंड को यह ऊपर ले जा सके, ठीक है। तो हमें कुल मिला के एन केन प्रकार किसी भी तरीके से P का मान ज्ञात करना है। तो देखिए P का मान ज्ञात करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए F आया है तो हमें पता है कि इक्वेशन नंबर टू में F क्या है, फ्रिक्शनल फोर्स है, जिसकी वैल्यू होती है बेटा म्यू आर, आपको पीछे भी बता चुके हैं। तो हमने क्या किया, इसकी वैल्यू उठा के इक्वेशन नंबर टू में रख दी। तो देखिए P is equal to W sine alpha plus mu R, देखिए वही तो है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर R आ गया, अब हमको सॉल्व करते ही जाना है, कुल मिला के P का मान ज्ञात करना है, सब कुछ हटाना है और P का मान ज्ञात करना है। तो अब यहाँ R आ गया तो R की वैल्यू इक्वेशन नंबर वन से उठा के हम इसमें पटक देंगे लाके, यानी रख सकते हैं, ठीक है ना। तो देखिए क्या करेंगे, put the value of R in above equation, मतलब कि R का मान ऊपर वाले इक्वेशन में रखने पर, तो देखिए क्या हो जाएगा, P तो P रहेगा, W sine alpha पूरी उसी तरीके से उतर जाएगा, म्यू म्यू ही रहेगा बेटा, और R की जगह पे हम इस वाली इक्वेशन से उठा के W cos alpha रख देंगे, कोई डाउट नहीं है, ठीक है, अच्छी बात है। पीछे जैसे बेटा हमने पढ़ा था वही यहाँ भी चल रहा है, हमको पता है कि mu equal to tan phi, phi क्या होता है, फाई बेटा आपने पीछे भी पढ़ा है और अभी भी बता दे रहे हैं, फाई होता है फ्रिक्शन एंगल यानी कि घर्षण कोण, और पीछे भी हमने बताया था घर्षण कोण बेटा क्या होता है, एक मिनट, घर्षण कोण आपको पीछे हम बता चुके हैं, घर्षण कोण क्या होता है, जब ये देखिए तल है या कोई भी तल है, ठीक है ना, इस पर ये लग रहा है, इस पर ये देखिए रिएक्शन फोर्स आर लग रही है, डब्लू नीचे की तरफ लग रहा है, ठीक है, और एक म्यू आर नीचे इधर देखिए लग रहा है, यानी कि फ्रिक्शन फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, और इनका जो रिजल्टेंट होता है ना, ये देखिए ये रिजल्टेंट है, उनके बीच बनने वाला कोण ही तो बेटा घर्षण कोण कहलाता है। यही तो बताया था कि और कुछ बताया था, तो समझ गए होंगे कि what is the phi, phi क्या है आपका घर्षण कोण या फ्रिक्शन एंगल। चलिए आगे चलते हैं, तो यहाँ तक समझ गए होंगे आप लोग। आगे वाले केस में देखिए हमने क्या किया, म्यू की जगह पे टेन फाई रख दिया। देखिए हम सब पहले एक बार में ले आते हैं, फिर आपको समझाते चलेंगे। हम्म, देखिए हमने क्या किया कि हाँ देखिए म्यू की जगह पे टेन फाइव उठा के रख दिया, कोई डाउट कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उसके बाद देखिए कि क्या कर सकते हैं, यहाँ पर टेन फाइव है ना, हम सबको यहाँ से हमने डब्लू पहले बात तो कॉमन ले लिया पूरे से, तो देखिए डब्लू कॉमन ले लिया, डब्लू बाहर आ गया। हम सबको पता है, पीछे भी पढ़ चुके हो बेटा, tan theta is equal to क्या होता है, sine theta upon cos theta. तो यहाँ चूंकि टेन फाइव में है तो tan phi is equal to sine phi, यानी sine phi upon cos phi. देखिए यही तो लिखा है ना, sine phi upon cos phi, कोई डाउट है? इसके बाद देखिए हमने वैल्यू उठा करके ऊपर रख दी ऊपर वाली इक्वेशन में। तो ऊपर वाली इक्वेशन में जब वैल्यू रखी है तो P is equal to, देखिए ये आ रहा है P is equal to क्या आ रहा है बेटा, W bracket sine alpha, देखिए साइन अल्फा आ ही रहा है आपका, प्लस देखिए टेन की फाइव की जगह पे हमने क्या रख दिया है, sine phi upon cos phi. तो यहाँ पर उठाया sine phi upon cos phi और इनटू में क्या था बेटा, कॉस अल्फा, ब्रैकेट बंद। तो देखिए यही तो लिखा है ना, sine phi upon cos phi और इनटू में कॉस अल्फा। अब यहाँ से हमने क्या किया बेटा, कॉस फाई ये जो था उसको ले लिया बेटा एलसीएम, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो जब कॉस फाई एलसीएम ले लोगे तो डब्लू, यहाँ पर कॉस फाई बेटा पूरे में हमने क्या ले लिया, एलसीएम, कॉस फाई एलसीएम ले लिया, तो ये कॉस फाई इसके साथ चला जाएगा ना, तो sine alpha cos phi plus ये पूरा ऐसे ही उतर जाएगा क्योंकि इसके साथ नीचे कॉस फाई था ही। आप लोग अगर एलसीएम लेने जानते होंगे तो बहुत अच्छे से आता होगा कॉस अल्फा। इतनी बात समझ में आई? देखो यही तो हुआ ना ऊपर, ये देखिए sine alpha cos phi plus sine phi cos alpha और पूरे के अपॉन में कॉस फाई आ गया। ठीक है, आपने ट्रिग्नोमेट्रिकल बेटा फार्मूला तुमको पढ़ना ही पड़ेगा, इसको देख लेना कि sine alpha cos phi plus sine phi cos alpha, यानी कि चेंज हो गया है। आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा sine A cos B plus cos A sine B, तो ये बन जाता साइन ए प्लस बी। तो इसी तरह यहाँ ए और बी की जगह पे अल्फा और फाई आया है, तो ऊपर ये क्या बन जाएगा, पूरा पूरा फार्मूला ये बन जाएगा P is equal to W sine bracket में अल्फा प्लस फाई और अपॉन में कॉस फाई। इतनी बात समझ गए? तो भैया पहला केस यही था। जब पहला केस क्या था कि जब बल P नत समतल यानी कि इंक्लाइंड प्लेन के सापेक्ष लग रहा हो तो उस अवस्था में पिंड को ऊपर ले जाने के लिए कितने बल की आवश्यकता होती है बेटा? आपको यहाँ दिख चुका है P is equal to W sine bracket में अल्फा प्लस फाई और अपॉन में कॉस फाई। ठीक है ना, ये था बल को ऊपर ले जाने के लिए। और किस अवस्था में? जब बल आपका नत समतल यानी कि इंक्लाइंड प्लेन के सापेक्ष लग रहा हो, एकदम उसके पैरेलल लग रहा हो। ठीक, कोई दिक्कत? अब अगले केस में चलेंगे। अगला केस क्या आ जाएगा कि जब यही बल अभी क्या था, बल खींच रहा था ऊपर की तरफ, अब क्या होगा कि पिंड नीचे की तरफ जाएगा। अगले केस में बल वैसे ही लगेगा, समतल जो होगा, नत समतल यानी झुकाव तल, उसके सापेक्ष ही लगेगा, उसके पैरेलल ही लगेगा। बट वहाँ पीछे केस, अभी जो केस पड़ा है उसमें क्या था, बल पी खींच रहा था ऊपर की तरफ। अब बल पी क्या करेगा, उस पिंड को खींचेगा जरूर, लेकिन इतना कम से कम बल हम ज्ञात करें कि वह पिंड आराम आराम से नीचे जाता रहे। मतलब कि अब हमने बल थोड़ा भी बढ़ाया तो हमारा पिंड विरामावस्था में आ जाएगा। मतलब समझ रहे हो ना कि हम इतना कम बल लगावें कि वह पिंड नीचे चलता चला जाए आराम से। ऐसा भी कम बल ना लगा दें कि बिल्कुल ही नीचे चला जाए भाण से तुरंत, ऐसा नहीं होना चाहिए, आराम आराम से नीचे जाए, ठीक है ना, संतुलन के साथ में। तो अगला केस पढ़ते हैं बेटा, अगला केस ये देखिए, नेक्स्ट केस क्या है, आप लोग देख सकते हैं, when the body is just on the point of motion down the plane, यानी कि ऐसी अवस्था जब पिंड नत समतल पर नीचे की तरफ जाने के लिए अग्रसर हो, नीचे की तरफ जाए। तो हमने क्या लिखा, देखिए फिगर भी बना दिया है यहाँ पर से, देखिए फिगर भी बन गया है, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बेटा। देखिए पी अभी भी ऊपर की तरफ लगा है, मतलब समझ रहा हूं ना कि अगर देखो हम क्या करें, आपके डाउट हम मिटा दे रहे हैं। पिंड अगर नीचे जा रहा है तो आप लोग सोच रहे होंगे बल अभी भी क्यों ऊपर की तरफ लगाया है। भैया बल अगर नीचे की तरफ लगा दोगे तो एक तो ये समझो कि पी भी नीचे की तरफ लग रहा है, साथ में ये जो डब्लू था ना, डब्लू पीछे भी हमने घटक करना बताया था, यहाँ पर कोण अल्फा, ये कोण अल्फा, तो ये डब्लू कॉस अल्फा इधर आएगा और डब्लू साइन अल्फा इस तरफ आ जाएगा, तो पी भी इधर आ गया और डब्लू साइन अल्फा भी इधर आ गया। तो बेटा आपका जो फ्रिक्शनल फोर्स है, फ्रिक्शनल फोर्स क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा हो जाएगा तो पिंड नीचे आ ही नहीं पाएगा। अब कैसे ज़्यादा हो जाएगा अभी देखिए आपको समझाते हैं तुरंत। देखिए P भी लगा नीचे की तरफ, साथ में बेटा W sine alpha आ गया, बात समझना, W sine alpha और is equal to F हो गया, यानी म्यू आर, समझे ना। तो देखिए F क्या है, इन दोनों के समेशन के बराबर हो गया, मतलब कि ये ज़्यादा हो जाएगा, ये ज़्यादा हो जाएगा बेटा, तो आपका देखो जो F है ना वो ऊपर की तरफ लग रहा है, बात समझ गए ना, ऊपर की तरफ। ये देखो भाई जब पिंड नीचे की तरफ आएगा तो बल फ्रिक्शनल फोर्स अपोजिट डायरेक्शन लगेगा ना, तो जब फ्रिक्शनल फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा तो दे-, आप देख रहे हैं यहाँ पर कि अगर हमने P नीचे की तरफ लगा दिया गलती से भी, तो ये चीज़ हावी हो जाएगी, फ्रिक्शनल, फ्रिक्शन फोर्स आपका ज़्यादा हो जाएगा, और फ्रिक्शन फोर्स जैसे ही ज़्यादा होगा तो आपका पिंड नीचे ही नहीं आ पाएगा। बात समझ में आएगी नहीं आई?
तो आप कुल मिला के दूसरी तरह से भी समझ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इसमें क्या है कि consider a block of weight W is kept on an inclined plane having angle of inclination alpha with the horizontal and the block is just at the point of sliding downward. अरे भाई उसको लिख रहा है हिंदी, हिंदी में समझिए कि एक भार डब्लू हमने इंक्लाइंड प्लेन पे ऐसा रखा हुआ है, वह प्लेन क्षैतिज तल से अल्फा कोण बनाता हुआ बना रहा है और जो पिंड उस नत समतल पर रखा हुआ है वह बिल्कुल नीचे मोशन करने के लिए तैयार है। ठीक है, तो अब हम इसको आगे पढ़ते हैं। Now resolving the forces perpendicular to the inclined plane. देखिए, हाँ कह रहा है कि now resolving the forces perpendicular to the inclined plane. अब देखिए होगा क्या कि आप कह रहे हो कि now resolving, देखिए हमने क्या किया, जैसे पीछे किया था ना, अभी पिछले वाला प्रूविंग आपने पढ़ा है, वहाँ पर भी तो हमने घटक लिए थे ना, रिजॉल्व तो किया ही था फोर्स। अच्छा यहाँ पर भी क्या है, डब्लू ही अल्फा कोण बना रहा है, किससे, देख लीजिए डब्लू ये है, कहाँ कोण बना रहा है, ये देखिए अल्फा कोण, ये अल्फा कोण बना रहा है, ठीक है ना। तो वैसे ही फिगर बनेगा, कोई बिल्कुल दिक्कत नहीं है। तो ये डब्लू जब अल्फा कोण इस तल से बना रहा है, किस तल से, इस तल से, तो ये कैसा घटक दे देगा, डब्लू कॉस अल्फा, और साथ में परपेंडिकुलर जो घटक देगा इस डायरेक्शन में देगा, वो क्या देगा बेटा, डब्लू साइन अल्फा। इतनी बात समझ गए। तो वही चीज़ हमने किया है। पहले क्या किया है कि हमने क्या किया, परपेंडिकुलर घटक लिया, यानी रिजोल्यूशन। परपेंडिकुलर मतलब ऐसे, तो परपेंडिकुलर ऊपर की तरफ देखो आर दिख रहा है, नीचे की तरफ तुमको डब्लू कॉस अल्फा दिख रहा है। तो वो इक्वेशन नंबर वन बिल्कुल एज it is जैसे पिछली बनी थी वैसे यहाँ भी बन गई। प्रूविंग बहुत सरल है, बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए। कहीं भी डाउट होता है आप स्क्रीनशॉट तुरंत वीडियो को रोक करके ले लें और तुरंत मुझसे भेज करके मेरे व्हाट्सअप पे, या मैं अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा अपना ईमेल आईडी, तो वहाँ भी भेज के आप पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो अब देखिए पहली क्वेश्चन समझ गया, फिर उसके बाद अगला स्टेप वहाँ भी वही किया था, resolve the forces parallel to the plane, यानी कि प्लेन के सापेक्ष घटक लेने पर। प्लेन के सापेक्ष कैसा होगा बेटा, इस तरीके से, ठीक है ना। तो इस दिशा में देखो एक पी तो लग ही रहा है ऊपर की तरफ, जो हमने अभी बताया क्यों लगा रहा हूं ऊपर, ठीक है ना। और साथ में इसी डायरेक्शन में बेटा एक एफ भी लग रहा है। मैंने बताया जब ये बॉडी नीचे की तरफ जाएगी तो भाई फ्रिक्शन फोर्स तो अपोजिट डायरेक्शन लगेगा ना, इस तरफ ऊपर की तरफ, ठीक। और उसके साथ में देखिए इसके अपोजिट क्या लग रहा है बेटा, डब्लू साइन अल्फा। तो अब बराबर आप कर सकते हैं पी प्लस एफ, यानी P plus F किधर लग रहा था, ऊपर की डायरेक्शन में, और W sine alpha किधर लग रहा था बेटा, नीचे की डायरेक्शन में। कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इक्वेशन नंबर टू बन गई। हमने बताया था दो इक्वेशन मिल गई। अब दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर करके हमको केवल P का मान ज्ञात करना है। अब P का कैसा मान, ऐसा मान कि पिंड हमारा आराम से नीचे आ जाए, ठीक है ना। यानी अधिकतम मान नहीं ज्ञात करना है कि इतना P लगा दिया पता चला वो नीचे ही नहीं आ पा रहा है। हमको इतना मान ज्ञात करना है कम से कम कि भैया पिंड हमारा धीरे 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 मोशन करते हुए नीचे आ जाए, ठीक है। तो हमें ये इक्वेशन लगानी होगी। अब देखिए दोनों इक्वेशन में मैंने बिल्कुल वैसे ही चलना है। दूसरी इक्वेशन में P plus F equal to W sine alpha मिला हमको। F क्या है, फ्रिक्शनल फोर्स है, यानी कि घर्षण बल है। हमको पता है घर्षण बल का मान क्या होता है बेटा, म्यू आर, पढ़ चुके हैं आप लोग, ठीक है ना। तो म्यू आर जब आपका घर्षण बल का मान होता है तो ये लिखा है कि as we know that the frictional force F equal to mu R, जैसा कि हम जानते हैं घर्षण बल एफ का मान म्यू आर होता है, ठीक है ना। हमने क्या किया, put the value of F in equation number two, यानी कि इक्वेशन नंबर दो में एफ का मान रख दिया। तो एफ का मान जब रख दोगे भैया तो एफ की जगह क्या आ जाएगा, म्यू आर ही तो आ जाएगा। तो देखो P plus mu R is equal to W sine alpha, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं हम लोग। अब देखिए वहां पर म्यू डब्ल्यू हमको मिल गया था, तो म्यू डब्ल्यू बेटा मिलने पर क्या होगा, हमको अभी अभी पीछे वाली इक्वेशन भी करके आए हो, म्यू हमको पता है कि घर्षण नियतांक होता है, उसको कहते हैं फ्रिक्शनल कोफिशिएंट, बताया था ना फ्रिक्शनल कोफिशिएंट। और म्यू की वैल्यू आपने पढ़ रखी है, अभी हमने पहले ही स्लाइड में प्रूविंग कराई थी, टेन फाइव, फाइव क्या था, एंगल ऑफ फ्रिक्शन, बता चुके हैं वहाँ भी, ठीक है ना। तो mu equal to tan phi आप पढ़ चुके हैं, तो म्यू की जगह पे भैया इस इक्वेशन में टेन फाइव रख दो, कोई दिक्कत नहीं है। उठाया हमने P plus mu की जगह भैया हमने टेन फाइव रख दिया, W ये है ही है साथ में, कॉस अल्फा, कॉस अल्फा आ गया, is equal to W sine alpha, कोई दिक्कत नहीं। अब हमने W वाला टर्म एक तरफ करना है, P वाला टर्म एक तरफ करना है, क्यों? क्योंकि हमको P का मान W के टर्म में निकालना है। तो हमने क्या किया, इस वाले पोर्शन को उधर ले गए, तो उधर ले जाओगे तो भैया माइनस हो जाएगा, और साथ में हमने W common ले लिया, तो P equal to W common ले लिया, ब्रैकेट में बचा क्या, ब्रैकेट में तो साइन अल्फा बचेगा और माइनस में ये वाला टर्म आ जाएगा, तो टेन फाइव और कॉस अल्फा। अब तुमको पता है, वहाँ भी बता चुके हैं, तो भैया टेन होता है साइन अपॉन कॉस, तो tan phi equal to sine phi upon cos phi हमने रख दिया। तो देखिए रखो पी में, P equal to W वैसे ही है, साइन अल्फा देखिए वैसे ही रखा है, माइनस और साथ में मंझला ब्रैकेट, ब्रैकेट इसलिए लेते हैं क्योंकि दिखा सकें हम, ठीक है ना। तो साइन फाई टेन की फाइव की जगह sine phi upon cos phi रख दिया और इंटू में साथ में कॉस अल्फा है। अब यहाँ पर देखिए एलसीएम क्या ले सकते हैं बेटा, कॉस फाई ले सकते हैं ना, तो कॉस फाई पूरे के नीचे आ गया। अभी पीछे जैसे बताया वैसे ही करना, आप लोग कॉपी पर सॉल्व भी करते चले हैं, खुद ही समझ जाओगे। कॉस फाई जब एलसीएम लोगे तो इधर तो कॉस फाई न्यूमरेटर में है नहीं, तो कॉस फाई इसके साथ आ जाएगा, तो साइन अल्फा कॉस फाई और साथ में साइन फाई और कॉस अल्फा इधर मल्टीप्लाई होके आ जाएगा और बटे में टोटल कितना आ जाएगा, कॉस फाई। तो देखिए ये वाला फार्मूला क्या बन जाएगा, साइन अल्फा माइनस फाई। क्यों? क्योंकि sine A cos B minus cos A sine B का फार्मूला होता है साइन ए माइनस बी। पढ़ो ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री बेटा यहाँ मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, ट्रिग्नोमेट्री आप पढ़ें, अगर दिक्कत होती है तो फिर भी फार्मूले मैं लिख दिया करूँगा आगे से, अगर हो दिक्कत तो बता देना, वरना आप ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूले देख सकते हैं, ठीक है ना। तो इसको लिख दिया गया साइन अल्फा माइनस फाइव और नीचे कॉस फाई आ गया। तो ये भैया पी का वो मान है जो पिंड को आराम से नीचे जाने देगा, मतलब रोकेगा नहीं। बात समझ गए आप लोग? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो ये तो दो कंडीशन आपने पढ़ी कि जब जो पिंड पर बल लगाया गया था यानी फोर्स लगाया गया था वो नत समतल के सापेक्ष यानी कि उसके बिल्कुल पैरेलल लगाओ, ठीक, कोई दिक्कत। अगली कंडीशन हम क्या पढ़ेंगे कि जब यही बल P एक एंगल पे लगा हो, एक एंगल पे कैसे लगा हो, चलिए आगे देखते हैं। देखिए ये फिगर आप देख रहे हैं, अभी हमने क्या बताया था कि बिल्कुल पैरेलल समतल के, देखिए इसके बिल्कुल पैरेलल लगा रहे थे अभी तक हम लोग। अब हमने क्या किया, देखिए ये पिंड है, बॉडी लिखा क्या, हेडिंग क्या डली हुई है कि force acting at an angle theta with the inclination plane, जब बल नत समतल से थीटा कोण बनाते हुए पिंड पर लगे। तो देखो ना ये जो पी लगा रहे हैं हम, ये जो पी लग रहा है ऊपर की साइड में, देखो एक थीटा एंगल ये बना रहा है कि नहीं बना रहा है, किससे बना रहा है बेटा, समतल से ही तो बना रहा है। ये देखो समझ में आ गई ना बात की क्या लिखा गया है। ये बल P क्या कर रहा है, नत समतल से थीटा कोण बनाते हुए लगाया गया है। हाँ, अब देखो पहला केस क्या होगा, इसमें भी दो केस होंगे, जब पिंड नीचे जाए और या तो जब पिंड ऊपर जाए। तो पहले ऊपर वाली कंडीशन हम पढ़ेंगे, क्या लिखा है केस वन की, when the motion of body is upside the plane, अर्थात जब पिंड की गति नत समतल पर ऊपर की दिशा में हो, यानी कि पिंड जो है नत समतल पर अपर डायरेक्शन में यानी ऊपर की डायरेक्शन में खींचा जाए बल लगाकर। तो यहाँ तो आप लोग देख रहे हो कि भैया बल एक एंगल पे लगाया गया है, बहुत सरल है, जैसा आप लोग पीछे पड़े हो वैसा ही है, कुछ अलग नहीं करना है, ठीक है। देखिए अब इसमें हमने क्या लिखा है कि in this case the block is moving up the plane and the frictional force will act down the plane resolving. वह वही चीज लिखी है कि इस अवस्था में पिंड को ऊपर खींचने के लिए बल P लगाया जा रहा है, तो भैया जिस दिशा में हम खींच रहे हैं उसके बिल्कुल विपरीत दिशा में एक फ्रिक्शनल फोर्स यानी नीचे की तरफ काम करने लगेगा, घर्षण बल, ठीक है। यहाँ पर दिखाया गया है कि P भी एक एंगल पे काम कर रहा है यानी थीटा एंगल पे, बाकी सब वैसा ही है। W देखिए अपने बेस से अल्फा कोण बना रहा है, एवरीथिंग is like that, बिल्कुल वैसा ही है, कहीं बिल्कुल भी कोई भी अंतर नहीं आया। अब क्या करेंगे, वैसे ही करेंगे कि पहले हम परपेंडिकुलर यानी कि लंबवत घटक लेंगे और दूसरा लेंगे कैसा, पैरेलल यानी कि क्षैतिज तल के समांतर। तो देखिए पहले ले रहे हैं हम कौन सा, परपेंडिकुलर यानी लंबवत घटक, बलों का लंबवत घटक लेने पर। तो भैया इस P को जब हम देखिए इस तल से बेटा थीटा कोण बना रहा है ना, यानी इसके लिए बेस का काम तो यही करेगा ना, तो इस डायरेक्शन में कौन सा घटक आ जाएगा, P cos theta. देखिए लिखा भी हुआ है P cos theta, और इसी बल P का लंबवत घटक R की दिशा में ही तो जाएगा ऐसे। तो देखिए कैसा आएगा, P sin theta. क्यों? क्योंकि लंबवत घटक साइन होता है और बेस का घटक यानी आधार का घटक कैसा होता है, कॉस के टर्म में, ठीक है। और देखिए इस W को भी रिजोल्यूट कर लिया, यानी कि हमने क्या किया, घटक ले लिए। तो इस जब W को यानी वेट का घटक लोगे तो भैया कैसा आएगा, W cos alpha इधर, क्योंकि इसके लिए बेस का काम ये वाला कर रहा है, ठीक है ना। और लम परपेंडिकुलर घटक यानी लंबवत घटक ये होगा इस डायरेक्शन में कैसा है, W sine alpha. कोई डाउट है? अब बस इक्वेशन बना लो और P का मान निकाल लो, बिल्कुल वैसा ही जैसे पीछे किया है। इसलिए आप लोगों के लिए समझना और भी आसान है। क्यों? क्योंकि पीछे जो चल रहा वही है, कुछ अलग नया नहीं आ रहा है इसमें। तो देखिए पहले हमने परपेंडिकुलर घटक लिया, तो परपेंडिकुलर में कौन कौन से बल बेटा काम कर रहे हैं, एक तो देखिए आर ऊपर की तरफ ये लगा है, और इसी दिशा में ऊपर की तरफ देखिए P के कारण इसका लंबवत घटक P sine theta भी आ रहा है। तो देखिए R plus P sine theta एक तरफ हो गया, और नीचे की तरफ देखिए W cos alpha काम कर रहा है ये, तो is equal to में W cos alpha आ गया। ये समीकरण नंबर एक यानी इक्वेशन नंबर वन हमने लिख दिया। इसके बाद resolving forces parallel to the plane, अर्थात कि बलों का नत समतल के सापेक्ष समांतर घटक लेने पर, तो कैसा लोगे भैया? देखो समांतर नत समतल के समांतर, देखो इस दिशा में बेटा ये लग रहा है पी कॉस थीटा एक, दूसरा देखो इस दिशा में बेटा कौन कौन से लग रहा है, चूंकि पिंड को हम ऊपर खींच रहे हैं तो नीचे की तरफ एक तो म्यू आर लग रहा है यानी फ्रिक्शनल फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में, और साथ में इस W का, ये जो W है इसका भी तो घटक लंबवत घटक यानी परपेंडिकुलर रिजोल्यूशन कैसा आएगा, W sine alpha भी इसी डायरेक्शन में आ रहा है। तो देखिए क्वेश्चन बन गई ना, क्या क्वेश्चन बन जाएगी, P cos theta is equal to ये दोनों बल, एक डब्ल्यू साइन अल्फा एक म्यू आर, तो प्लस का W sine alpha plus F, वही म्यू आर को हमने एफ से डिनोट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू पूरा वैसे ही चलेगा, कहीं कोई भी अंतर नहीं आना। देखिए लिखा है as we know that is the frictional force, so F is equal to mu R. पता है ना कि एफ क्या है, फोर फ्रिक्शनल फोर्स है। Put the value of F in equation number two, हमने उठा के एफ की वैल्यू इक्वेशन नंबर टू में रख दी, तो भैया एफ की जगह क्या आ गया, सिर्फ म्यू आर आ गया। अब put the value of R in above equation, Hindi में कहें तो भैया आर का मान ऊपर वाले समीकरण में रखने पर, तो ऊपर वाले समीकरण में रख दो, तो आर का मान ये देखिए समीकरण वन से उठा करके हम क्या करेंगे, इस वाले इक्वेशन में रख देंगे। तो देखिए आ गया आपका आर का मान समीकरण ऊपर वाले में रखने पर। देखिए आर का मान ऊपर वाले समीकरण से उठाया और ये रख दिया हमने लाके। तो देखो पी कॉस थीटा तो था ही equal to W sine alpha plus mu, अब म्यू के साथ आर था वहां पर, यहाँ आर का मान रख दिया, क्या है डब्ल्यू कॉस अल्फा माइनस का पी साइन थीटा। चलिए अब हमको सॉल्व करते जाना है। पी का टर्म एक तरफ कर लो, अच्छा पी का टर्म अभी एक तरफ नहीं किया है, हमने क्या किया है कि म्यू की वैल्यू जैसा कि पीछे किया वही यहाँ कर रहे हैं। हमको पता है म्यू की वैल्यू क्या होती है, टेन फाइव, उठा करके हमने वैल्यू रख दी, तो पी कॉस थीटा ये है, डब्ल्यू साइन अल्फा वैसा ही एज it is, mu की जगह भैया टेन फाइव ले आया और बाकी सब कुछ वैसा ही उतार दिया। उसके बाद देखिए हमने क्या किया कि P का टर्म एक तरफ कर लिया और W का टर्म एक तरफ कर लिया, तो P cos theta तो था ही है देखिए, तो P cos theta साथ में इधर जाओगे अगर तो टेन फाइव को अगर अंदर मल्टीप्लाई कर दो दोनों में, तो टेन फाइव का टर्म भी तो P के साथ आ जाएगा, P tan phi और साइन फाई, ये देखो तो उठा के इधर ले आया, P common ले लिया, तो ये टर्म इधर मिल गया। उसी तरह W sine alpha था, तो साइन W अगर कॉमन लोगे तो साइन अल्फा तो बचेगा ही, साथ में टेन फाइव भी इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा अंदर, तो टेन फाइव और कॉस अल्फा एक तरफ ले लिया ना। अब हमने क्या किया, टेन फाइव की वैल्यू उठा के रख दी, टेन फाइव इक्वल टू बेटा sine phi upon cos phi होता है, तो देखिए पी ब्रैकेट कॉस थीटा वैसे ही लिख दिया, टेन फाइव की वैल्यू बेटा ब्रैकेट में हमने मंझले ब्रैकेट में देखिए वैल्यू रख दी, मिडिल ब्रैकेट में sine phi upon cos phi into में साइन थीटा, कोई doubt, is equal to W sine alpha वैसे ही है और प्लस टेन फाइव की वैल्यू मंझले ब्रैकेट में हमने दिखा दी, sine phi upon cos phi into में कॉस अल्फा। जैसे वहां कॉस फाई को हमने बेटा लिया था आ, मतलब एलसीएम, वैसे यहाँ पर भी ले लोगे, तो यहाँ पर देखो बेटा जब कॉस फाई एलसीएम लोगे तो कॉस थीटा के साथ कॉस फाई आ जाएगा ना, तो देखिए, और साथ में देखो जब कॉस फाई एलसीएम लोगे ना दोनों तरफ, तो कॉस फाई कॉस फाई नीचे से कैंसिल आउट हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है ना। नहीं समझ में आ रहा हो तो पूछ लेना, मैं इसको इक्वेशन सॉल्व करके भी बता दूंगा। जैसे मैं यहाँ पर करके शायद दिखा दूं, नहीं तो आधे से ज़्यादा लोग को कहें कि सर ने ऐसे ही कर दिया। देखो पी ये है ब्रैकेट कॉस थीटा ठीक है ना, plus sine phi upon cos phi into sine theta. ये देखिए एक तरफ का मैं सॉल्व कर रहा हूँ, आप अपने आप समझ लेंगे, ठीक है ना। ये अब देखो यहाँ पर कॉस फाई बेटा जब आप एलसीएम लोगे तो साथ में क्या आ जाएगा, पी कॉस थीटा, और कॉस फाई इधर आ जाएगा इस साइड, तो कॉस फाई और प्लस में साइन फाई और साइन फाई और साइन थीटा बचेगा, लिख दे रहा हूँ मैं इधर साइन फाई और साइन थीटा बेटा समझ लेना, और अपॉन में पूरा कॉस फाई आ जाएगा ना, ठीक इसी तरह उस साइड भी तो कॉस फाई आ जाएगा, तो ये कॉस फाई कॉस फाई दोनों साइड से कैंसिल आउट हो जाएगा। इतनी बात समझ गए ना आप लोग, चलिए बहुत अच्छी बात है। तो अब देखिए यहाँ पर हमने जब इक्वेशन बनाई तो कॉस फाई इधर आ गया, तो ये इक्वेशन बनी जा करके cos theta cos phi plus का साइन थीटा साइन फाई, और उधर क्या बना, ये देखिए cos theta cos phi sine theta sine phi, ये बेटा cos A cos B plus का साइन ए साइन बी का फार्मूला होता है, और ये फार्मूला बन जाता है कॉस ए माइनस बी, पीछे ही पढ़ चुके हो, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर ये बन गया cos theta minus phi. Trigonometry के बेटा फार्मूला है, ये याद रख लीजिए वरना मैं बता दूंगा आपको फिर से। और साथ में देखिए sine alpha cos phi sine phi cos alpha है, यानी वही वाला फार्मूला ट्रिग्नोमेट्री का कि साइन ए कॉस बी और प्लस का कॉस ए साइन बी, तो ये प्लस में चेंज हो जाएगा किसमें, साइन का अल्फा प्लस फाई। और भैया ये पी वाला, हमें पी की वैल्यू निकालनी थी, W sine alpha plus phi में हमने कॉस थीटा माइनस फाइव का डिवाइड कर दिया। अब देखिए यहाँ पर नीचे कॉस थीटा माइनस फाइव आ रहा, और मैंने कहा था ना कि पी का हमको मिनिमम से मिनिमम मान ज्ञात करना है कि पिंड को जिस मान को लगा करके हम ऊपर खींच सकें, ध्यान रखना, समझ गए ना बात को। तो मिनिमम मान ज्ञात करने के लिए, पी का मिनिमम मान ज्ञात करने के लिए उस तरफ का डिनोमिनेटर मैक्सिमम होना चाहिए। पता है ना कि अगर हमको x is equal to y by z है तो x का अगर मिनिमम करना है तो z maximum करना होगा, x अगर मैक्सिमम करना है तो z minimum करना होगा। तो वही काम यहाँ पर है, p का मिनिमम मान ज्ञात करना है कि जिसके द्वारा हम पिंड को ऊपर खींच सकें, तो भैया हमको cos theta minus phi को मैक्सिमम करना होगा। और आप सबको पता है कि cos का मैक्सिमम मान होता है वन, ठीक है ना, मैक्सिमम मान क्या होता है वन, वो भी कब होता है, जब उसका थीटा यानी कोण जीरो हो। तो वही तो यहाँ पर किया है हमने, क्या किया है, कॉस थीटा माइनस फाइव को मैक्सिमम करने के लिए वन कर दिया, वो भी कब, जब एंगल जीरो हो। तो एंगल जब जीरो हो जाएगा तो भैया थीटा माइनस फाइव को जीरो करना पड़ेगा ना, थीटा इक्वल टू फाइव, मतलब कि ये जो पी है ना जो पी कोण बना रहा है ना ये थीटा, वो किसके बराबर हो जाए, वो हो जाए आपके एंगल ऑफ फ्रिक्शन के बराबर। तब आपका पी का मिनिमम मान आ जाएगा और वो क्या आएगा, ये देखिए, वो ये मान आ जाएगा कि जिसके द्वारा आप पिंड को ऊपर खींच सकें। ठीक, कोई डाउट? बहुत अच्छी बात है। तो ये था पहला केस कि जब पी भैया, मतलब उस किसका पहला केस, जब पी एक एंगल पे लग रहा हो, और उसका पहला केस क्या था कि हम एंगल पे लगा के पिंड को ऊपर खींच लें। अब अगला चलते हैं। अगला भैया थोड़ा सा समझने के लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा। देखिए क्या है, लिखा है कि when the motion of body is downward the plane, यानी कि जब पिंड की गति नत समतल पर नीचे की दिशा में हो। अब नीचे की दिशा में हो तो वहां पर जब हमने देखिए प्लेन के सापेक्ष लगाया था भैया, जब आपको ध्यान होगा प्लेन के सापेक्ष फोर्स लगाया गया था ऐसे दिशा में, तो हमने ऊपर की तरफ लगाया था। ठीक है, क्यों लगाया था मैंने बताया भी था कि हमें भैया ऊपर के लिए इसलिए लगाना पड़ रहा है ताकि फ्रिक्शनल फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है तो पिंड हमारा आराम से नीचे की तरफ मतलब कि जा सके। कुल मिला के इतना समझे कि पिंड को हमने फोर्स पी नीचे इसलिए नहीं लगाया था ना, आप मैंने वहाँ कारण बताया भी था कि वहाँ पर फ्रिक्शनल फोर्स आपका बहुत ज़्यादा हो जा रहा था। जब फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा हो जाएगा तो पिंड नीचे की तरफ भागने लगेगा, मतलब आप समझ रहे होंगे, ठीक है ना। यहाँ पर हमको क्या करना पड़ रहा है कि पी इस दिशा में ना लगा के बेटा इस दिशा में लगाना पड़ रहा है, सिर्फ इस अवस्था में, इस केस में जब बल नत समतल से थीटा कोण पर हो और साथ में नीचे की तरफ बॉडी मूव कर रही हो, उस केस में आप बिल्कुल ध्यान रखें, कंठस्थ कर लें कि पी को इस दिशा में। अच्छा क्यों लगाया जा रहा है इसका मैं आपको बहुत अच्छा सा एक कारण बता रहा हूँ, आप समझने का प्रयास करेंगे तो आपको बहुत आराम से आ जाएगा। देखिए इसमें हमारा मेन मोटिव क्या है कि पिंड को नीचे की तरफ ले जाना है, बात समझिएगा। अब आप खुद समझिए कि अगर हम पी इस तरफ लगाते, पी और साथ में एंगल थीटा लगाते, ठीक है न, समतली से तो कोण बनाना है, तो इस पी का जो रिजोल्यूशन यानी कि जो घटक आता वो इस दिशा में बेटा क्या आता, पी कॉस थीटा, बात समझिएगा, और इस दिशा में तो वही आता पी साइन थीटा जैसे वहां आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए पी कॉस थीटा ये है इस दिशा में, ठीक है, तो आपको पता है कि बेटा जो थीटा कॉस थीटा, कॉस का मैक्सिमम मान क्या होता है वन, और हमको अगर इस पिंड को नीचे की तरफ ले जाना है तो पी को हमको मिनिमम से मिनिमम रखना पड़ेगा, तभी तो पिंड नीचे जाएगा, वरना पिंड नीचे क्यों जाएगा भाई, पिंड तो ऊपर खींचने लगेगा ना। तो देखिए इसका जो क्षैतिज घटक है पी कॉस थीटा और इसके साथ कॉस आ रहा है, और कॉस का मान मैक्सिमम होता है वन, और कब होता है जब थीटा की वैल्यू जीरो हो। तो भैया सो, खुद सोचो जब इसके अलोंग थीटा जीरो कर दोगे इधर की तरफ थीटा, भाई अगर इस तल पे बिल्कुल फोर्स लगा दो तो थीटा जीरो नहीं हो जाएगा, थीटा जीरो तो कॉस का मान मैक्सिमम, तो यानी पी का मान भी मैक्सिमम हो जाएगा, पिंड आपका नीचे जाएगा ही नहीं।
बात समझ रहे हैं ना, इसलिए हमने P को इस तरफ लगाया है, समझ गए, ताकि P cos theta हमको इधर घटक मिल सके, हमारा पिंड आराम से नीचे जा सके, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि थीटा बेटा जैसे इधर अगर P लगाओगे तो थीटा अगर इधर ले आ इसके सापेक्ष तो थीटा जीरो हो जाएगा, थीटा जीरो तो कॉस थीटा की मान वन हो जाता, पीछे ही बताते चले आ रहे हैं, तो वन हो जाता है, यानी कॉस थीटा मैक्सिमम हो गया, यानी ये पूरा घटक ज़्यादा हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, तो इधर की तरफ बल ज़्यादा हो जाएगा और पिंड हमारा नीचे ही नहीं आ पाएगा। बात समझ गए ना क्यों ऐसा किया गया है। इसलिए इस अवस्था में बिल्कुल कंठस्थ कर लो बेटा कि जब पिंड नीचे की तरफ जा रहा हो और उस पर जो बल लगाया गया है वो हमेशा किस तरफ लगेगा, पिंड के इस तरफ लगेगा, ना कि उधर लगेगा। क्यों? क्योंकि उधर लगाओगे तो कॉस थीटा यानी जो क्षैतिज घटक आएगा वो मैक्सिमम हो जाएगा थीटा जीरो होने पर, तो पिंड तुम्हारा नीचे नहीं आ पाएगा। तो चलिए इतना आप लोगों ने समझ लिया होगा, तो अब हम आगे कंडीशन बढ़ाते हैं, बस बाकी सब अपने आप सॉल्व हो जाएगा, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। देखिए क्या लिखा है, in this case the block is moving down the plane and the frictional force will act upward the plane. Simple सी बात है कि हमने बल इधर लगाया, अभी अभी आपको बता दिया है, एंगल थीटा पर लगाया है, तो जब पिंड को हमें नीचे ले आना तो भैया पिंड नीचे आएगा तो म्यू आर तो ऊपर की तरफ लगेगा ना, फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है। अब इस पी का हम लोग भैया जैसा कि अभी क्या resolving the force perpendicular to the plane, यानी कि बलों का कैसा लंबवत घटक लेने पे, तो लंबवत घटक तो देखो एक भैया आर है ऊपर की तरफ, साथ में इस पी का लंबवत घटक बेटा इधर देखो पी साइन थीटा और क्षैतिज घटक इस साइड आएगा तो पी कॉस थीटा आएगा, ठीक है। और साथ में देखो W तो वैसे ही है, W यहाँ दिख नहीं रहा है बेटा, तो W का जो क्षैतिज घटक आएगा यानी कि प्लेन ये इधर बनेगा तो W cos अल्फा और इधर आएगा तो W sine alpha. तो रिजोल्यूट कर लो बिल्कुल वैसे ही, अब P का मान निकालना है हमको एज इट इज़ जैसे पीछे कराया है। तो यहाँ पर देखो क्या बनेगा, एक तो P ऊपर तरफ लग ही रहा है, साथ में P साइन थीटा भी ऊपर की तरफ लग रहा है और अपोजिट डायरेक्शन में W cos अल्फा लग रहा है, तो ये इक्वेशन बन गई R plus P sine theta is equal to W cos alpha, समीकरण नंबर एक यानी क्वेश्चन नंबर वन। फिर हमने लिया resolving forces parallel to the plane, अर्थात कि बलों का नत समतल के सापेक्ष समांतर घटक लेने पर। तो समांतर घटक देखो तो एक तो बेटा इधर म्यू आर लग रहा पहली बात, और इसके जस्ट इधर डब्लू के कारण देखो एक डब्लू साइन अल्फा इधर लग रहा है, अब पी इधर लगाए हो ना तो पी के कारण भी एक इधर घटक आ रहा है पी कॉस थीटा, तो P cos theta plus W sine alpha equal to mu R, एक म्यू आर यानी एफ वही, एज we know that, जैसा कि हमें पता है frictional force F equal to mu R है, म्यू आर की वैल्यू इक्वेशन नंबर दो में हमने रख दिया। तो जब इक्वेशन नंबर दो में बेटा रखोगे तो यहाँ म्यू आर आ जाएगा। पूरा वैसे ही चलना है बेटा, put the value of R in above equation, R की वैल्यू यहाँ पर रखना है कहाँ से, क्वेश्चन नंबर वन से, तो R equal to W cos alpha minus P sine theta यहाँ से आ जाएगा, उठा के यहाँ रख दिया। इतनी बात समझ में आ गई। नेक्स्ट चलते हैं। तो वहाँ पर आर की वैल्यू भैया हमने रख दिया। अब आर की वैल्यू जब बेटा तुमने रख दी तो बचा क्या, आर की वैल्यू रखने के बाद वहाँ पर हमको पता है कि टेन फाइव बता चुके हैं ना, mu equal to tan phi, tan phi phi क्या है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन, बहुत बार बताया है। और ये कहाँ कहाँ अभी बताया, अभी पीछे भी, पहले भी स्लाइड में बताया था और इसके पीछे भी बताया है, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर क्या है, mu equal to tan phi, tan phi हमने उठा के वैल्यू रख दी, तो यहाँ पर देखा था ना म्यू था, टेन फाइव रख दिया यहाँ पर। टेन फाइव को हमने अंदर डिस्ट्रीब्यूट किया, पी का घटक एक तरफ और डब्लू का साथ में जो भी वैल्यूज़ हैं उसको एक तरफ, तो ये देखिए एक एक तरफ दोनों को ले आए, ठीक है। Tan phi equal to sine phi upon cos phi, जैसा पीछे सॉल्व किया था बेटा वैसे ही यहाँ पर भी सॉल्व सॉल्व कर दिया। देखो कॉस थीटा यही है, टेन फाइव को ब्रैकेट में हमने लिख दिया sine phi upon cos phi into sine theta, और इसी तरह डब्लू के साथ जो ये देखिए टेन फाइव था यहाँ पर, ये उसको उठा के हमने साइन फाइव कॉस फाइव मंझले ब्रैकेट में लिख दिया इंटू कॉस अल्फा और साथ में साइन अल्फा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर हमने वही जैसे अभी पिछली वाली प्रूविंग में किया, कॉस फाइव को दोनों तरफ एलसीएम लिया, तो उससे देखो ये वाला घटक इधर बना और ये वाला घटक इधर बना। जैसा कि अभी पीछे भी बता के चले आए हैं कि cos theta cos phi plus sine phi sine theta अर्थात cos A cos B plus sine A sine B का फार्मूला होता है कॉस ए माइनस बी। देखिए यहाँ पर उल्टा होता है, जब प्लस आ रहा है तो माइनस हो जाएगा, और ठीक इसी तरह इधर देखो तो cos alpha sine phi minus का कॉस फाइव साइन अल्फा, यानी वही वाला बात हो गई sine A sine B A sine A cos B और माइनस का कॉस ए साइन बी, तो ये इधर माइनस है तो इधर भी माइनस ही रहेगा, तो ये नीचे बन जाएगा साइन फाइव माइनस अल्फा, ठीक है। P is equal to W के साथ में sine phi minus alpha cos theta minus phi. अब वही बात है कि पी का हमें वह मिनिमम से मिनिमम मान ज्ञात करना है कि हल्का सा हल्का मान कि हम उसको थोड़ा भी लगावें कि पिंड हमारा इसके अपोजिट इधर की तरफ बढ़ने लगे। बात समझ गए ना? तो यहाँ बढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा बेटा, देखिए P अब इधर के लिए बढ़ाने के लिए क्या करना है, डिनोमिनेटर हमारा मैक्सिमम होना चाहिए, तो कॉस की वैल्यू मैक्सिमम वन होती है। वन कब होगी, जब एंगल हमारा ज़ीरो हो जाए, सेम वही चीज़, और हमारा ये P minimum आ गया कि पिंड जब नीचे जा रहा हो तो हमें P का मान इतना रखना है। और अभी मैंने आपको बताया कि P का मान इस साइड क्यों लगाया, इस साइड क्यों नहीं लगाया। जिसको डाउट हो वह फिर से बेटा स्लाइड, जहाँ भी डाउट हो स्लाइड की फ़ोटो खींच ले रोक करके वहीं पर, और मुझे व्हाट्सअप पे पोस्ट कर दे, या मैं अभी ईमेल आईडी भी प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ भेज दे, मैं डाउट क्लियर कर दूंगा। तो बेटा यहाँ पर हमारी स्लाइड्स, अ, मतलब ख़त्म होती है। तो आपको मैंने अभी बताया था कि मैंने जहाँ तक देखा है कि सब लोग अभी देख नहीं रहे हैं वीडियो, ठीक है ना, जितने भी बच्चे हैं वो वीडियो देख नहीं रहे हैं, तो सभी देखें और देखने पे आपको बिल्कुल क्लास जैसी फीलिंग आएगी, ऐसा लगेगा कि क्लास में पढ़ाया जा रहा है। तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, Hindi English is doesn't matter, परेशान ना हो, उसका कोई भी मैटर फंसेगा नहीं। मैं हिंदी में भी हूँ, इंग्लिश में भी पढ़ाऊँगा, सब कुछ अवेलेबल कराऊँगा। प्रूविंग देखिए अभी तक आपने जितनी भी पढ़ी है वो एक जैसी है, कहीं कोई डिफरेंस नहीं, थोड़ा थोड़ा अंतर है तो वो आपको समझना पड़ेगा। मैं समझाने के लिए यहाँ पर हूँ, जब भी जहाँ भी दिक्कत हो स्लाइड रोक करके स्क्रीनशॉट लें और उसको, जिनको मेरा व्हाट्सअप नंबर पता है वो व्हाट्सअप पे भेज दें, जिनको नहीं पता है तो मैं ईमेल आईडी प्रोवाइड करा दूंगा, ईमेल आईडी पे सेंड करें। लेकिन बेटा पढ़ें, सभी लोग वीडियो देखें। मेरा मेन मोटिव ये है कि आपको इस लॉकडाउन के पीरियड में भी अच्छे से अच्छे ज्ञान प्रोवाइड किया जाए। फ्रिक्शन का बेटा इससे, अ, बेहतर जो नोट्स मैं बना रहा हूँ बहुत ही अपने हिसाब से शॉर्ट में और अच्छे से अच्छा बना रहा हूँ। तो प्लीज़ सभी लोग वीडियो देखें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो यार सभी लोग करें। सब्सक्राइब मैं देख रहा हूँ कि जितने व्यूज़ आ रहे हैं उसके हिसाब से सब्सक्राइब नहीं हो रहा है, तो सब्सक्राइब प्लीज़ करो सब लोग, ठीक है ना। आपके लिए आप एक अच्छा मैंने स्टेप लिया है और अच्छा तरीके से पढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, तो प्लीज़ उसका मेहनत का फल भी मुझे मिलना चाहिए। आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन दबाएं, सब्सक्राइब करें और जितने ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को, अ, आप भेज सकें भेजें, ठीक है बेटा। Okay, thank you, good night, शुभ संध्या, और सभी लोग पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, अच्छे नंबर लाएं। Thank you, good night. आपका आशुतोष शर्मा।